नमस्कर किसान भाईयो आज एक किसान महेंगे खाद बीज और अपनी कड़ी मेने तोड लगन से एक अची फसल तो तैयर कर लेता है लेकिन बहुत से जंगली जानवर, नील गाई, अवारा गाएं, जंगली सुवर, बंदर, हीरण इस तरह के जीव उनकी फसलों को नुक्सान पहुचाते रहते हैं अब किसान भाई बहुत सी उपाए करते हैं अपने खेतों को तारबंदी भी करवाते हैं काटों वाली बाड भी बनाते हैं, बावजुद इसके जो नील गाई रहती है वो रुखने का नाम नहीं लेती और आपके खेतों में बहुत सा नुक्सान करके चली जाती है तो किसान भाई आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को नील गाई से अपने फसलों को बचाने का ऐसा कारगर और प्रेक्टिकल तरीका में आप लोगों बताऊंगा जो मैंने भी किया है और मैं भी वही तरीका आजमाता हूं तो मेरे खेतों में तीन साल से नीलगाई ने पेर भी नहीं रखा है बाजूद इसके मेरे खेत के चारों तरफ कोई बाउंडर नहीं है कोई तारवंदी नहीं है ना ही कोई काटों वाली बाड मेंने बना रखी है और मेंने ये अरंडी की फसल भी लगा रखी है क्योंकि जो अरंडी तो है उनका फेवरेट खाना है अरंडी में तो एक बार जब रोज गुस गए नील गुस गए तो दूसरे पुसल को खाने का नाम ही नहीं लेंगे और में पुसला मेंने सकेस में लगा रखी है । तो आपसे मीरा अनुरोत है कि आप मेरे वीडियो को अंच्च तक जडरूर देखना क्योंकि वीडियो तोड़ा लंभा हो सकता है कुछ चोटी-मोटी बाते भी वीडियो में आ सकती है क्योंकि मैं भी एक किसान हूँ और मैं किसान की बाती ही बात करने लग जाता हूँ ये भूल जाता हूँ कि मैं एक वीडियो बना रहा हूँ और मुझे 4 ये 5 मिनट का ये वीडियो बनाना है तो छोटी मोटी बाते भी बीच में में बता देता हूँ तो किसन भायो आप मेरी वीडियो का अंत तक जरूर देखना साथ ही जो किसन भाय पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं उनसे मेरा अनुरोद है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी में जानकर ये अपलोड करूँ वो आप लोगों तो जल से जल पहुंचे और आप लोगों को भी इसका पूरा-पूरा लाब मिल सके क्योंकि किसन भयो जो उपाय में बतारें जा रहा हूं वो उपाय आपको यूटूब या किसी भी किसान ने या किसी भी सक्से से किसी भी इनसान से आपने नहीं सुनी होगी अगर आप यूटूब पर जाओगे तो वहाँ पर आपको बहुत सी उल्टी सीधी जानकरिया ही मिलेगी जो आपनी फसल के साथ साथ आपको भी नुक्सान पहुंचा सकती है तो किसन बयो ये उपाय जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वह उपाय जो चोकिदार होते हैं जो खेतों की रखवाली करते हैं जो बावरिया जनजाती के लोग होते हैं वो खेतों की रखवाली करते हैं और बदले में कुछ फैसे या कुछ अनाज वो हमसे लेते हैं उन्होंने हमारे को बताई थी 10-15 साल पहले, जब मैं 17-18 साल काई था, तब उन्होंने हमारे को यह उपाई बताई थी, कि तो संबायों उन्होंने बताया कि जो चमडी रहती है वो चमडी हमें जो चपल जूते וगेरा जो बनते हैं वहां से आपको थोड़़ी से वेश्ठे चमडी आधा किलो लगवख आपको वेश्ठे चमडी उनसे ले आनिए है वो आपको फिरी में ही दे Kampfी ठेंगे उनका दस उस चमड़ी को लेकर अपने खेत के बीच में रात के टाइम पर रोज आने के एक या दो घंटे पहले ही आपको जो गोबर से बने विए जो रहते हैं, जलान लाइक जो बन जाता है, जिसे अलग-अलग भासा में अलग-अलग नाम दिये जाता है, किसी बासा में गरीना, किस तो थोड़ा सा वो लागर आपको खेत के बीच में जला देना है फिर उसके ऊपर थोड़ा सा एक सो दो सो ग्राम वो चमड़ी का टुगड़ा उसके ऊपर डाल देना है उससे क्या होगा आपके खेत के अंदर चारो तरह पे बदमू फेल जाएगी अब रोज की एक विशेष दोरी सी चलते ही रोज को उसकी घंद आजाएगी पूरे खेत पे अंदर सक बहुत जलद म neighborhood करता है तो ही रोज की रोच 수 आरे करें चारो तरप देखने लग शनका तो हमें नीलगय का उसी लिए हुआज करते हेैं तो हूर हमखे एक निकर पर करकए चारो तरप देखने है और यह उसी का एंटिडोट तयार होगा तो जब नीलगाय को उसकी बदभू उसके नाकों तक जाएगी तो नीलगाय सोचेगा कि यहाँ पर कोई शिकारी रहता है और वो जानुरों को मारकर खाता है तो हमें यहाँ पर नहीं रहना और यहाँ से भाग जाना है तो नीलगाय है सोचकर वहाँ से बाग जाएगा और कई सालों तक भी आपके खेट में नीलगाय नहीं गुसेगा किसानवयो में भी यही उपाय करता हूँ और आप देख सकते हैं सामने मेन सडक है चारों तरफ ही मेरा खेत खुला पड़ा है मैंने कोई तारमंदी नहीं लगा रखी है मेर चार मेने छे मेने यह उपाय करता रहता हूँ तो करीबन चार से पांस साल हो गए मैं ये उपाय लगातार कर रहा हूँ तो चार पांस सालों में मैंने कभी भी अपने खेत में रोज निलगाय नहीं देखे हैं बाउदू इसके मैं अरेंडी की फसल जो लगाया हुआ हूँ ये आप देख सकते हैं अरेंडी की फसल में लगाया हूँ और अरेंडी उनका फेवरेट खाना रहता है तो किशन बायो आप लोग भी ये उपाय जरूर करें और जो यूट्यूब पर बहुशे लोग बताते हैं उल्टा शिदा उपाय कोई बताता है कि आपने खेट के चारो तरफ जो तारबंदी उसमें क्रेंट लगा दो तो नील गाय को एक बार जटका लगेगा तो वो दूबर नहीं आएगा कोई बताता है कि अब आपनी फसल के ओपर गोबर का चिड़काओ कर दो तो आपको भी थोड़ा वो सोचना है कि अगर हम फसल पर गोबर का चिड़काओ कर देंगे तो वो फसल वो चारा अपनी जानवर भी नहीं खाएंगे तो उससे आपको डबल नुकसान हो सकता है और जब हम करंट तारों में छोड़ देंगे तो करंट किसी भी किसान के लिए किसी दूसरे इंसान के लिए भी गातक साबित हो सकता है उसकी जान भी उससे जा सकती है तो ऐसे उल्टे शुदे उपाई जो यूटिवर बताते हैं वो आप सोच करें लेकिन सोच समझ करी आप लोग करें वरना ऐसे उपाई ना करें और मेरा ये वीडियो आप देखकर आप भी ये उपाई करें जरूर करें क्योंकि अगर आप 5-7 दिन भी ये उपाई कर लिए हफ्ते बर अगर अगर आप ये उपाई कर लिए तो आने वाले कई सालों तक 2-3 सालों तक आपके खेत में रोज आपके खेत की तरफ मुह करके भी रोज वो नीलगाई जो रहते हैं वो मुह करके भी नहीं देखेंगे जो मैंने प्रेक्टिकल किया है और मैं यही उपाई आज माता हूं तो किसानवय ये मेरा ये वीडियो आप लोग भी देखे और साथ में ही दूसरे किसानवय को जरूर शेयर करें क्योंकि ऐसी जानकारी बहुत ही कम मिलती है और यूट्यूबर बहुत ही उल्टे सुदे उल्टे सिदे उपाई ही देखने को मिलते हैं धन्यव जईजवां जईगी सानव